नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपके परिवार में भी दिव्यांग व्यक्ति है और आप नई pension बनवाना चाहते हैं तो आप अपनी pension के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसे फॉर्म भर सकते हैं, वह मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने जा रहा हूं। दोस्तों, दिव्यांगों को सरकार की तरफ से तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है। यह फॉर्म भरने के उपरांत आपको कहां पर जमा करने हैं और कितने दिन बाद आपको pension मिलेगी, वह सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्या दस्तावेज चाहिए होंगे, सभी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। साथ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको आ जाना है एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल पर, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ से आप divyang pension योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा। अब नीचे स्क्रॉल करने के उपरांत आप यहाँ पर देखेंगे divyang pension आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जब दोस्तों यहाँ पर जो शर्तें हैं वह भी यहाँ पर शर्तें बताई गई हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर शर्तें बताई गई है कि कम से कम जो उद्देश्य है वह चालीस प्रतिशत की आपकी दिव्यांगता होनी चाहिए, है ना। इसमें चाहे महिला हो या फिर पुरुष हो, दोनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर योजना के विषय के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं आवेदन करने के, है ना, ऑनलाइन आवेदन करें और पात्रता के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पात्रता जानेंगे कि पात्रता क्या है, क्या नियम है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो पेज है वह निकल कर आ जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आयु दी गई है। देखिए, इसमें महिला हो या पुरुष हो, कम से कम आयु यहाँ पर 18 वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम तो यहाँ पर डेढ़ सौ दी गई है। उसके उपरांत ही जो आपकी आय है, आय अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो छियालीस हज़ार अस्सी रुपये आपकी आय होनी चाहिए। और अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं, कस्बे में रहते हैं, तो आपको यहाँ पर छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये आपकी प्रति साल की आय होनी चाहिए।
वहीं यहाँ पर बताया गया है कि जो दिव्यांगता है वह कितनी प्रतिशत होनी चाहिए, तो कम से कम यहाँ पर 40% आपकी दिव्यांगता होनी चाहिए, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक दोस्तों divyang pension के यहाँ पर पात्रता है। और आप इधर देखेंगे दोस्तों यह भी दिव्यांग ही, divyang pension की ही पात्रता है, लेकिन यहाँ पर pension बदल जाती है। यहाँ पर दोस्तों आपकी divyang pension हो गया और इधर हो गया आपकी कुष्ठ अवस्था pension, यानी कि यह भी divyang pension ही है, लेकिन दोस्तों इसमें उन्हीं व्यक्तियों की pension बनती है जो कुष्ठ कुष्ठ रोग से ग्रस्त होते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल हैं और आपका कोई हाथ, पैर, आंख, कोई भी शरीर का अंग डैमेज हो जाता है तो आप दिव्यांगता में आ जाते हैं, है ना। तो यहाँ पर दोस्तों दिव्यांग के यहाँ पर नियम है, वे दोस्तों आपने देख लिए। अब हम चलते हैं सीधे वापस। सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों और भी जानकारी दी गई है, इसके यहाँ पर देख सकते हैं pension बताया गया कि यदि आवेदक अन्य pension योजना से लाभान्वित है तो पात्र नहीं होंगे, यानी कि अगर आप पहले से ही कोई pension ले रहे हैं तो आपको यहाँ पर pension नहीं दी जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों पाँच सौ रुपये बताया गया है। देखिए यहाँ पर पहले पाँच सौ रुपये ही मिलते थे, लेकिन अब पाँच सौ रुपये और बढ़ा दिए है महीने में, यानी कि हर महीने एक हज़ार रुपये और तिमाही में तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे। और जो कुष्ठ अवस्था pension है इसमें दोस्तों आपको पच्चीस सौ रुपये, अगर आप चाहेंगे कि कुष्ठ अवस्था रोग क्या होते हैं, कुष्ठा के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, तो दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिएगा, हम आपको वह भी जानकारी दे देंगे किस किस प्रकार से आप अपनी pension को बना सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो पात्र पत्र पात्रता है, जो यहाँ पर इनके दस्तावेज है अपलोड करने होंगे, वे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं। आवेदक का पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, आवेदक का दिव्यांग प्रमाण पत्र होना चाहिए, आवेदक का आय प्रमाण पत्र होना चाहिए और ग्रामीण क्षेत्र से है, ग्रामीण क्षेत्र की दशा में ग्राम सभा का प्रस्ताव व शहरी क्षेत्र से दोस्तों यहाँ पर बैंक पासबुक की छायापत्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सभी दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। अब हम यहाँ पर चलते दोस्तों आवेदन की ओर। अब यहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन करने का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है। अब नीचे स्क्रॉल करने के उपरांत दोस्तों अब यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले आपको अपना यहाँ पर जनपद जो भी आपका ज़िला है वह सिलेक्ट करना होगा। जैसे मैं एग्जाम्पल तौर पर कोई भी ले लेता हूँ, चलिए मैंने यहाँ पर यही ले लिया है। और अब आप यहाँ पर देखेंगे, अगर आप शहर या फिर नगर में रहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, और अगर आप गांव में रहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है, है ना। यहाँ पर आप एक बार फिर बता देते हैं, अगर आप शहरी या फिर गांव क्षेत्र से या सॉरी गांव क्षेत्र से हैं तो दोस्तों आपको यहाँ से यानी कि यहाँ पर क्लिक करना होगा, और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है ऐसे, है ना। चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। चलिए मैं गांव के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ब्लू का कलर आ गया है, है ना, चिन्ह आ गया है। अब यहाँ पर आपको तहसील के ऊपर क्लिक करना होगा, तहसील जो भी आपकी है वह आपको यहाँ पर चुन लेना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना होगा, ग्राम पंचायत सेलेक्ट करनी होगी, विलेज सेलेक्ट करना है, कौन सा विलेज है। उसके उपरांत अब फिर आपको यहाँ पर आवेदक का जो नाम है एप्लीकेशन में, ठीक है ना, जो आधार कार्ड में नाम है वही आपको यहाँ पर डालना है। अब यहाँ पर जेंडर क्या है, मेल है फीमेल है, जो भी है आपको यहाँ पर टिक कर देना है। जन्म तिथि जो भी आपकी वह यहाँ पर आपको डाल देना है। और यहाँ पर अगर महिला है, शादी हुई है तो उनको पति का नाम लिखना है, और शादी नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको पिता का नाम लिख देना है। किस कैटेगरी से है, यानी कि ओबीसी से है, एससी से है, जनरल से है, जहीं से भी है, आपको यहाँ पर टिक कर देना है, ठीक है ना। अब इसके उपरांत दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना होगा, फिर दोबारा से मोबाइल नंबर कंफर्म नंबर यहाँ पर डाल देना है। अब आपको फिर नीचे स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर आपको अपना पूरा एड्रेस डालना होता है जिस भी ज़िले में आप रहते हैं। एक स्टेप हमारा पूरा हो गया है। अब यहाँ पर आता है बैंक विवरण। अब बैंक विवरण में दोस्तों आपको यहाँ पर बैंक का नाम डालना होता है। यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर और यहाँ पर खाता संख्या दोबारा आपको दर्ज करना होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा शाखा का नाम, ब्रांच जहाँ पर भी है, आईएफएससी कोड यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। दो स्टेप पूरे हो चुके हैं। अब आय का यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है तहसील द्वारा प्रदत्त आय प्रमाण पत्र आवेदन संख्या आपको यहाँ पर डालनी होगी। यहाँ पर आप एंटर इनकम करनी होगी। सर्टिफिकेट की जो भी यहाँ पर संख्या है। दूसरा तीसरा हो जाता है हमारा कंप्लीट यहाँ पर। और दोस्तों यहाँ पर अब आता है दिव्यांगता प्रमाण पत्र, है ना, क्या दिव्यांगता है आपकी, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देख देखने को मिल जाएगा सभी यहाँ पर दिए जो भी है वह आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी होगी। फिर यहाँ पर दिव्यांगता कितनी प्रतिशत है वह, और दिव्यांगता का प्रमाण पत्र संख्या क्या है वह आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके उपरांत दोस्तों यहाँ पर दिव्यांगता प्रमाण पत्र किस तिथि में आपने बनवाया था, कब बनवाया था, वह आपको यहाँ पर डाल देना है। क्या न्यू यूनिक दिव्यांगता आईडी कार्ड है आपका, है तो हाँ, नहीं है तो नहीं के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब लास्ट यहाँ पर स्टेप आपका जाता है जहाँ पर आपको अपने दस्तावेज अपलोड करने होते हैं। अब दस्तावेज अपलोड करते वक्त दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। देखिए यहाँ पर अगर आप फ़ोटो अपलोड करते हैं तो फ़ोटो आपका कम से कम 20 के बी का होना चाहिए, और वह दोस्तों यहाँ पर जी जे पी जी या फिर जे पी ई जी इनमें होना चाहिए, है ना, तभी आप अपना फ़ोटो आप अपलोड कर पाएंगे। अपलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर फाइल के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपके जो भी फाइल है मोबाइल में या फिर डेस्कटॉप में सिस्टम में वह आपको निकल कर यहाँ पर आ जाएगी। फिर आप आपका यहाँ पर आता है डॉक्यूमेंट, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे, जैसे कि यहाँ पर आयु प्रमाण पत्र हो गया और ग्राम सभा का प्रस्ताव हो गया, दिव्यांग प्रमाण पत्र हो गया, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। लेकिन ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर जो दस्तावेज है वह पीडीएफ के रूप में यहाँ पर आपको अपलोड करने होंगे और 200 के बी के वह होने चाहिए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आपका पूरा फॉर्म जो है वह कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पर आपको टिक कर देना है। आप यहाँ पर पढ़ लेना है, इसमें बताया गया है कि दोस्तों जो आपने जानकारी भरी है कि आप इसके योग्य है या नहीं, डिस्क्लेमर है, आपको यहाँ पर टिक का निशान कर देना है। और उसके उपरांत दोस्तों यहाँ पर कैप्चा कोड, आपको यह कैप्चा कोड दिख रहा होगा, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आप रिफ्रेश कर सकते हैं और फिर आपको यहाँ पर कैप्चा कोड डाल देना है। उसके उपरांत दोस्तों यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस प्रकार से आपका जो फॉर्म है वह दोस्तों कंप्लीट हो जाता है। अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अपना फॉर्म को प्रिंट करवाना है और अपने जो आधार कार्ड, पैन कार्ड जो दस्तावेज हैं वह दोस्तों आपको यहाँ से अटैच, अटैच करने होंगे, यानी कि फॉर्म निकलवाने के बाद आपको यह फॉर्म जिला कार्यालय में जाकर जमा कर देना है। दोस्तों एक महीने के अंदर यानी कि तीस से चालीस दिन के अंदर आपकी pension जो है वह बनकर तैयार हो जाएगी और आप उसके उपरांत अपनी तीन हज़ार रुपये महीने की pension ले सकेंगे, यानी कि सॉरी तिमाही pension आप तीन महीने की ले सकेंगे तीन हज़ार रुपये, एक महीने की एक हज़ार रुपये, है ना। तो इस प्रकार से आप अपनी pension को बनवा सकते हैं और आप pension का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ये थे आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और आपसे हम निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेगा और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करेगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करेगा। तो अब चलते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।